हमें लगता है कि किचन और घर का काम हमारा आसानी से हो जाए और साथ में समय की बचत हो और साथ में पैसों की बचत हो। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो आज लेकर आए हैं कमाल का tips and tricks, तो पूरा वीडियो देखिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला टिप्स है वो है मेरा छुरी को लेकर, चाकू को लेकर। देखिए चाकू में अगर धार थोड़ा सा ख़त्म हो जाता है तो कटता नहीं है सब्जी वगैरह। तो यहाँ पे देखिए कोई भी सोचने वाली बात नहीं है, जो हमारे घर में रहती है स्टील वाली छन्नी, उस पर हम धार आसानी से लगा सकते हैं ताकि सब्जी कट जाए। तो देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छा टिप्स है, आजमाया हुआ टिप्स है दोस्तों, काफ़ी अच्छा जो धार लग जाता है, सब्जी हमारा कटने लगेगा फिर से। तो I hope कि आइडिया यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट टिप्स है दोस्तों यहाँ पे चीनी को लेकर। देखे होंगे कि आजकल गर्मी के टाइम में चींटियाँ बहुत सारी चलती रहती है इधर उधर, छोटी छोटी जो चींटियाँ होती है वो, और चीनी में भी हमारे लग जाती हैं। अगर ढक्कन अच्छे से ना बंद किया जाए, थोड़ा सा अगर जैसा कि ढीला ही हम लोग लगा के रख देते हैं, झटपट कोई काम करते हैं तो, तो उसमें पूरी चींटियाँ भर जाती है। तो यहाँ पे चीनी में चींटियाँ ना भरे, इसके लिए देखिए चीनी में क्या करना है कि चार पांच लौंग को डाल के रखिएगा, तो लौंग का जो स्मेल है बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, चींटियाँ डिब्बे के पास भी नहीं भटकेगी। आजमाया हुआ टिप्स है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों यहाँ पे नींबू को लेकर। देखिए जब भी हम चाय बनाते हैं, लीकर चाय, नींबू वाला नीमक चाय या नींबू पानी पीते हैं, तो उस नींबू को हम फेंकते नहीं हैं। देखिए इस तरीके से हम रखे जाते हैं और एक साथ इतना सारा नींबू हम बटोर लिए थे और ये सारा नींबू जो है ना, नींबू का छिलका ये सब सूख गया है। तो इससे कमाल का आज टिप्स बताने वाले हैं दोस्तों, फ्री का जुगाड़। ये देखिए यहाँ पे हम नींबू ले लिए हैं, थोड़ा सा ले लिए हैं प्याज लहसुन का छिलका, इसे भी उतार के नहीं फेंकिए, और थोड़ा सा ले लेना है तेज पत्ता। तो ये हमारे घर का सलूशन एक हम बना रहे हैं मच्छर भगाने वाला। तो यहाँ पे एक हम कपूर ले लेंगे, इसको अच्छे से आग जला देंगे इसमें, और आग जलाने के बाद दोस्तों पूरे घर में इसे दिखा दीजिएगा। जहाँ जहाँ ये धुआँ फैलेगा, ये जो सारे हम सामग्री इसमें डाले हैं, और जहाँ जहाँ इसका धुआँ जो फैलेगा ना, कोने कोने से मच्छर मक्खी एकदम से निकल के बाहर भाग जाएंगे। हाँ दोस्तों, दरवाजे को खुले रखिएगा और पूरे घर में इसको दिखाइएगा। ये आजमाया हुआ टिप्स है दोस्तों। अगर मेरे घर में ज़्यादा मच्छर हो जाते हैं तो हम यही टिप्स को फॉलो करते हैं, क्योंकि जैसा कि मार्केट का कॉयल ये सब पावर ये सब जलाते हैं तो सब केमिकल रहता है, उसका धुआं अगर शरीर के अंदर जल चला जाता है, गला के अंदर, तो एकदम से एक बीमारी पैदा करता है। इसीलिए ये बिना केमिकल फ्री ये सब जुगाड़ है, घर का होम ट्रिक है दोस्तों। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आजमाइएगा और एकदम से बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा, एक भी मच्छर मक्खी देखने को नहीं मिलेगा। ये देखिए सारे तरफ पूरे घर में दिखा देना है। आइडिया यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट टिप्स देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों यहाँ पे पेन हमारे बच्चे इस तरीके से हाथ पे पैर पे स्कूल से आते हैं तो लगा के आते हैं, तो इसे हम कैसे छुड़ाएँ।
तो यहाँ पे दोस्तों आज हम बताने वाले हैं, देखिए आसानी से छूट जाएगा। यहाँ पे देखिए ले लेना है परफ्यूम और परफ्यूम की मदद से देखिए एकदम से तुरंत ही निकल जाता है। ये देखिए कितना आसानी से एकदम पूरा जो है स्याही जितना लगा हुआ है इंक सारा एकदम पिघल के हटने लगा। नहीं तो सैनिटाइज़र घर में है तो सैनिटाइज़र से भी हट जाता है दोस्तों। ये एक बार आजमा के देखिएगा, आजमाया हुआ टिप्स है और लाइव प्रूफ आप लोगों को हम दिखा रहे हैं, एकदम से वीडियो को कट नहीं किए हैं। देखिए पूरा इंक जो है ना, स्याही जो है निकल गया है और आपके कपड़े पे भी लगे हैं दाग इंक वाले, तो उसे का भी हम वीडियो बना चुके हैं। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आइडिया यहाँ पे चावल को लेकर है। जैसा कि देखे होंगे कि हम लोग चावल खाना पसंद करते हैं, तो चावल को जब हम धोते हैं तो चावल को धोने से पहले दोस्तों, जैसा कि पहला वाला पानी जो हम हम लोग चावल को धोते हैं उस पानी को फेंकिएगा नहीं, बहुत ही विटामिन इसमें पाया जाता है। तो यहाँ पे देखिए चावल को हम धो रहे हैं और ये पहला वाला पानी को हम फेंकते नहीं हैं। यहाँ पे हम पानी को बोतल में भर के इसको हम रखेंगे। देखिए पहले वाले पानी को इस तरीके से हमें गिलास में छान लेना है और छानने के बाद और इसे ये देखिए इसे बहुत सारे ऐसे यूज़ में ले सकते हैं। ये देखिए ये हम धो लिए हैं। उसके बाद हम एक बोतल में भर के इसको इस पानी को रख देंगे और रखने के बाद दोस्तों वीडियो बने रहिए, देखते रहिए वीडियो को, तो आगे बताती हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए ये पानी हम इसे हम कहाँ यूज करने वाले हैं इस पानी को, तो चलिए जैसा कि हमारे घर में प्लांट होते हैं हरे भरे, तो उस प्लांट में ये जो चावल के पहला धोया हुआ पानी डालिएगा दोस्तों, तो इससे क्या होगा कि प्लांट में ना ग्रोथ आता है और हरा भरा रहता है, कीड़े मकोड़े भी नहीं लगते हैं। देखिए इस तरीके से हमारे घर में तुलसी माता का एक ही पेड़ है, तो तुलसी माता के पेड़ में यहाँ पे हम डाल रहे हैं ताकि ये अच्छा से ग्रोथ हो इनका और हरा भरा एकदम से रहे। ये देखिए सारा बोतल का पानी जो है ना हम गमले में डाल दिए हैं। तो दोस्तों कैसा लगा टिप्स एंड ट्रिक्स, अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं दोस्तों। जब भी हम लोग सब्जी में इस तरीके से नमक और हल्दी डालते हैं, लगाते हैं, कोई कोई सब्जी अगर ऐसा बनाते हैं तो, तो ये जो हल्दी या नमक वाला पानी जो रहता है इसे बेकार में ऐसे ही डस्टबिन में नहीं फेंकिएगा, इसे हम डालने वाले हैं किचन सिंक में। देखे होंगे कि बैक्टीरिया वगैरह, कीड़े मकोड़े ये सब हो जाते हैं पाइपलाइन के थ्रू, थोड़ा बहुत खाना का दाना चला जाता है तो फूड पार्टिकल चला जाता है तो, तो यहाँ पे इस तरीके से हल्दी वाला पाउडर डालिएगा तो बैक्टीरिया भी मर जाएंगे और कीड़े मकोड़े भी नहीं निकलेंगे। ये आज
तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके से मैं न्यू न्यू टिप्स वाला वीडियो लाती रहूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।